नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। सासाराम में शुक्रवार को राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा में तेजस्वी यादव भी शामिल हुए। इस दौरान राहुल गांधी के कहने पर उन्होंने जीप चलाई और बगल में कांग्रेस सांसद बैठे थे। इसे लेकर बीजेपी ने तंज कसा है। प्रदेश अध्यक्ष और बिहार के डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी ने कहा कि सासाराम में कल दो लुटेरे जीप में घूम रहे थे। एक ने देश को लूटा, दूसरे ने प्रदेश को। वहीं बीजेपी के वरिष्ठ नेता सुशील मोदी ने इसे लेकर तेजस्वी पर तंज कसा है। उन्होंने सोशल मीडिया एक्स पर लिखा, बेरोजगार हो गए हैं तो ड्राइवर बन गए। पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने कहा कि राहुल गांधी किसानों के लिए घड़ियाली आंसू बहा रहे हैं और एमएसपी पर कानूनी गारंटी देने का झूठा वादा कर रहे हैं। राहुल गांधी को बताना चाहिए कि लंबे समय तक सत्ता में रहने के बावजूद कांग्रेस ने समर्थन मूल्य पर कानूनी गारंटी क्यों नहीं दी। उन्होंने कहा कि कानूनी गारंटी के सवाल पर यूपीए सरकार ने संसद में कहा था कि यह व्यवहारिक नहीं है और यदि ऐसा किया गया तो अर्थव्यवस्था चरमरा जाएगी। राहुल गांधी को सत्ता में रहने के समय किसानों और उनकी उपज के समर्थन मूल्य पर कानूनी गारंटी देने की याद क्यों नहीं आती। सुशील कुमार मोदी ने बिहार में राहुल गांधी की यात्रा को फ्लॉप शो बताया और कहा कि सासाराम में 5000 लोग भी वंशवादी पार्टी के दो राजकुमारों को देखने सुनने नहीं पहुंचे। उन्होंने कहा कि बिहार में कांग्रेस की गाड़ी राजद ही चला रहा है। राहुल की जीप चलाकर तेजस्वी यादव यही जताना चाहते हैं, बेरोजगार होने पर उन्हें कांग्रेस का ड्राइवर बनना ही बेहतर लग रहा है। वहीं डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी ने कहा कि बिहार में कल दो लुटेरे घूम रहे थे। तेजस्वी और उनके परिवार ने बिहार को लूटने का काम किया है। राहुल गांधी और उनके परिवार ने देश को लूटने का काम किया है। शुक्रवार को सासाराम में राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान रोड शो हुआ, जिसमें तेजस्वी ने 4 किलोमीटर तक जीप चलाई। इस दौरान राहुल उनकी बगल वाली सीट पर बैठे थे। बैक सीट पर कांग्रेस के सीनियर लीडर और पूर्व लोकसभा अध्यक्ष मीरा कुमार भी बैठी थी। जमुहार से सासाराम शहर के पहले एसपी जैन कॉलेज के तक करीब 4 किलोमीटर तेजस्वी यादव ने गाड़ी चलाई। शहर का भीड़ भाड़ वाला इलाका आने से पहले उन्होंने ड्राइविंग छोड़ दी। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।